नमस्कार साथियों, आज हम अविकारी शब्दों के अंतर्गत, अविकारी शब्दों के अंतर्गत आने वाले शब्दों को पढ़ने जा रहे हैं। तो देखिए, अविकारी शब्दों के अंतर्गत मुख्य रूप से जो शब्द आते हैं वो आपको तीन रूप के शब्द याद रखने हैं। कौन कौन से? नंबर एक, संबंध बोधक। संबंध बोधक शब्द, जितने भी संबंध बोधक शब्द होते हैं वो सब किसमें आते हैं? अविकारी शब्दों में। इसके बाद आप लोगों को ध्यान में रखना है क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण, विशेषण जो शब्द होते हैं वो भी किसमें आते हैं? अविकारी शब्दों में। और लास्ट में तीसरा मैं आपको बताऊंगा विस्मयादि बोधक शब्द। विस्मयादि बोधक शब्द, बोधक, ये तीनों ही प्रकार के शब्द जो होते हैं ये कैसे होते हैं? अविकारी होते हैं। मतलब इन्हें हम लोग लिंग के आधार पर कभी भी क्या नहीं कर सकते, बदल नहीं सकते। कौन कौन से शब्दों को? संबंध बोधक को, क्रिया विशेषण को और विस्मयादि बोधक को। तो देखिए, आप लोगों से एग्जाम में जो प्रश्न पूछा जाता है वो इस प्रश्न को लेकर के ज्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, क्रिया विशेषण को लेकर के। किसको लेकर के? क्रिया विशेषण को लेकर के। तो सबसे पहले हम जिस शब्द को जानने जा रहे हैं वो है हमारा संबंध बोधक अविकारी शब्द। तो देखिए, संबंध बोधक शब्द को अविकारी शब्द क्यों कहा गया है आप सब जानते हैं। संबंध बोधक अविकारी शब्द, सबसे पहले मैंने आपके सामने क्या प्रकरण डाला है? संबंध बोधक, संबंध बोधक अविकारी शब्द, संबंध बोधक अविकारी शब्द, ये हम लोग प्रकरण आज पढ़ने जा रहे हैं। अब इसमें देखो आप, संबंध बोधक अविकारी शब्द में इसमें सबसे पहले क्या बताया गया है कि संबंध। अब देखो, जैसे मैंने कहा कि जैसे, जैसे राम चलता है, चलता है, वैसे वैसे सीता डरती है, डरती है। अब देखो आप, यहां पर आप सबको पता है, क्या पता है यहां पर कि एक तो शब्द आया है जैसे, संबंध को दर्शाने के लिए कौन सा शब्द दिखाई दे रहा है आपको? जैसे। और एक आपको दे रहा है वैसे। ये जैसे और वैसे जो दो शब्द है, कौन कौन से? जैसे और वैसे, जो यहां पर आपको दो शब्द दिखाई दे रहे हैं, ये दोनों शब्द किसको बता रहे हैं? संबंध को। किसको बता रहे हैं? संबंध को। किसके संबंध को बता रहे हैं? राम का चलना और सीता का डरना, इन दोनों के संबंध को बता रहे हैं कि जैसे ही राम चलता है वैसे सीता डर जाती है। अब यहां पर आप देखिए कि यदि मैं राम की जगह यहां पर सीता लिख दूं, सीता, तो यहां पर आप लोगों को पता है कि मुझे चलता की जगह क्या लिखना पड़ेगा, चलती लिखना पड़ेगा। अब आप लोग समझ सकते हो कि इस शब्द के कारण से यह शब्द ऐसा कि ऐसा नहीं लिखा जा सकता। तो इसका मतलब जैसे ही हम लोगों ने यहां पर संज्ञा की लिंग चेंज कर दी तो यह शब्द क्या हो गया, बदल गया। यह शब्द क्या हो गया, बदल गया। तो हम लोगों को पता है कि राम हमारा एक संज्ञा शब्द है जिसे हम लोग क्या कर सकते हैं, लिंग वचन के आधार पर बदल सकते हैं। चलता हमारा क्रिया शब्द है और क्रिया को भी हम लिंग वचन के आधार पर बदल सकते हैं कि यदि मैंने यहां पर चलती है लिख दिया तो यहां सीता करना पड़ेगा, और यहां सीता लिख दिया तो यहां चलती है करना पड़ेगा। मतलब दोनों में ही क्या है कि दोनों में ही लिंग आधार पर परिवर्तन हो रहा है। तो ये दोनों अविकारी हो सकते हैं क्या, नहीं हो सकते। तो दोनों ही शब्द कैसे है, ये तो विकारी है। कैसे है, विकारी। अब यहां पर देखो आप, मैंने यहां पर लिखा जैसे, तो इस जैसे शब्द से क्या इन पर कोई फर्क पड़ रहा है? मैंने यहां पर सीता लिख दिया राम की जगह, जैसे सीता चलती है, तो सीता लिखने से क्या कोई फर्क पड़ा? नहीं पड़ा। मैंने यहां पर चलती है लिख दिया, चलता है की जगह सीता चलती है, तो क्या जैसे पर फर्क पड़ा? नहीं पड़ा। तो जैसे शब्द के आगे किसी भी प्रकार के शब्द लिख दो आप, कैसे भी शब्द लिख दो, लेकिन इसके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। चाहे यहां पर सीता लिखूं, चाहे यहां पर कविता लिखूं, चाहे यहां पर सीता लिखूं, चाहे यहां पर राम लिखूं, तो लिंग के आधार पर, वचन के आधार पर इन दोनों शब्दों में कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है। इसलिए ये दोनों क्या है, एक तो संबंध बोधक शब्द है और संबंध बोधक होने के साथ साथ क्या है, ये अविकारी शब्द है। तो आपको ये सबसे महत्वपूर्ण बात ध्यान में रखनी है। और देखो इसके नेक्स्ट उदाहरण, जैसे मैं आपके सामने क्या मैंने लिख दिया, जैसे मोहन, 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 जैसे मैंने लिख दिया मोहन, जब मोहन, जब मोहन पढ़ता है, पढ़ता है, तब सोहन, सोहन खेलता है, खेलता है। अब देखो आप, अब यहां पर मैं पूछ रहा हूं आपसे संबंध बोधक शब्द कौन से, तो सबको पता है कि सर संबंध बोधक शब्द है यहां पर जब और तब। जब और तब दोनों ही शब्द कैसे है, संबंध बोधक शब्द है, जो एक दूसरे के किसको बता रहे हैं, संबंध को बता रहे हैं। अब इन दोनों को आपको पता है हम लोग क्या करके देखते हैं, किसकी जगह, मोहन की जगह सीता लिख के देखते हैं हम, सीता पढ़ती है, पढ़ती है। क्या आप लोग बात बताओ, यहां पर इस जब को लिखते समय क्या मुझे कुछ चेंज करना पड़ेगा? नहीं। जब सीता पढ़ती है तो यहां मैंने लिंग चेंज कर दिया, यहां मैंने क्रिया चेंज कर दी, लेकिन इस जब में कोई भी प्रभाव नहीं पड़ा जब हमने ज्यों का त्यों लिख दिया। लेकिन जैसे ही मैं यहां पे सीता लिख दूंगा तो यहां पर क्रिया चेंज करनी पड़ी ना, और यहां पर क्रिया चेंज कर दी तो यहां पर कर्ता चेंज करना पड़ेगा, तभी जाकर के हमारा वाक्य क्या माना जाएगा, शुद्ध माना जाएगा। लेकिन इस शब्द को देखो, मैंने जैसा कि तैसा लिख दिया। यहां पर भी आप लोग देख लो, तब लिख करके मैंने यहां पर सोहन की जगह सीता लिख दिया, और खेलता है की जगह मैंने खेलती है लिख दिया, तो क्या यहाँ पर तब में कोई फर्क पड़ा है क्या? नहीं पड़ा। तो आप देख सकते हैं जब और तब मैंने क्या यूज किए हैं, जैसे कि तैसे, अर्थात ये दोनों शब्दों में कोई फर्क नहीं पड़ा है, इसलिए ये दोनों शब्द कैसे हुए? अविकारी शब्द हुए। तो आप लोगों को केवल इतना ध्यान रखना है अभी संबंध बोधक में, बाकी हम इसको पद परिचय के अंतर्गत इस टॉपिक को बहुत अच्छे से पढ़ेंगे कि संबंध बोधक में जो शब्द होते हैं वो हमेशा कैसे होते हैं? अविकारी शब्द होते हैं। अब आगे देखिए, अभी मैंने आपके सामने क्या बताया है, अभी मैंने आपके सामने संबंध बोधक बताया है, ये आप लोगों को समझ में आ चुका होगा अच्छे से। अब हम लोग दूसरा प्रकरण देखेंगे, कौन सा? क्रिया विशेषण। दूसरा प्रकरण कौन सा आएगा हमारा? क्रिया विशेषण। तो क्रिया विशेषण भी कैसा शब्द है? अविकारी, के अंतर्गत किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो आइए देखते हैं। अब हमारा एक बहुत ही मोस्ट टॉपिक चल रहा है क्रिया विशेषण। आप लोग इस टॉपिक को पढ़ते समय इसको अलग से नोट्स बना करके लिखना अपनी कॉपी में कि क्रिया विशेषण किसे कहते हैं, क्रिया विशेषण कितने प्रकार के होते हैं और क्रिया विशेषण जो शब्द होते हैं वो कैसे अविकारी शब्द के रूप में दिखाई देते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आप लोगों को पता है कि इसमें जो दो शब्द जुड़े हुए हैं, पहला शब्द क्या जुड़ा हुआ है? क्रिया। पहला शब्द क्या जुड़ा हुआ है? क्रिया। और दूसरा शब्द क्या जुड़ा हुआ है इसमें? विशेषण। विशेषण। अब आप लोग सब जानते हैं कि क्रिया और विशेषण दोनों ही कैसे शब्द हैं? दोनों ही विकारी शब्द है, परिवर्तित होने वाले शब्द है। लेकिन जब ये दोनों एक साथ इस्तेमाल होते हैं, एक साथ उपयोग में लिए जाते हैं, तो ये शब्द कैसे बन जाते हैं? तो ये शब्द बन जाते हैं अविकारी। कैसे बन जाते हैं? अविकारी। देखो, मैंने आपके सामने लिखा राम पढ़ता है, राम पढ़ता है। अब देखो यहाँ पर आपको पता है राम पढ़ता है, तो अगर मैं यहाँ पर इस पढ़ना क्रिया को, ये पढ़ना क्या है? क्रिया है, हम लोग क्रिया में पढ़ ही चुके। अगर मैं पढ़ना क्रिया की जगह यहाँ पर दूँ क्या? पढ़ती है, क्या लिख दूँ? पढ़ती है, लिंग चेंज कर दिया मैंने यहाँ पे, तो ये राम क्या हो जाएगा? बदल जाएगा। यहाँ पर मुझे क्या लिखना पड़ेगा? राम की जगह सीता लिखना पड़ेगा। तो क्रिया क्या हो रहा है? क्रिया लिंग के अनुसार बदल रही है ना, तो क्रिया का लिंग के अनुसार बदलना ही क्या प्रमाणित कर रहा है कि यहाँ पर जो क्रिया है वो कैसा है? विकारी शब्द है, न कि अविकारी शब्द। लेकिन अब आप देखोगे कि जब क्रिया की विशेषता बताई जाती है तो उस समय किस तरीके से क्रिया विशेषण शब्द हमारे सामने आते हैं और वो किस तरीके से अविकारी बन जाते हैं, वो मैं आपको समझाने वाला हूँ। देखिए, सबसे पहले आप लोग क्या करोगे, सबसे पहले आप लोग लिखोगे क्रिया विशेषण की परिभाषा। सबसे पहले आप क्या लिखोगे? क्रिया विशेषण की परिभाषा, ये लिखिए आप। यस, सबसे पहले लिखिए क्रिया विशेषण किसे कहते हैं। तो देखिए आप लिखो, क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्दों को, क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्दों को, क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्दों को शब्दों को शब्दों को क्रिया विशेषण कहते हैं। क्रिया विशेषण कहते हैं। क्रिया विशेषण कहते हैं। बहुत मोस्ट परिभाषा है। अब देखो आप, अब मैं आप लोगों से इससे भिन्न एक सवाल करने जा रहा हूं। यहां तो मैंने लिख दिया क्रिया विशेषण किसे कहते हैं, सबको पता चल गया कि सर क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्रिया विशेषण कहते हैं। अब मैं आपसे कहूं कि विशेषण किसे कहते हैं, इसको हटा करके मैंने आपके सामने एक प्रश्न रख दिया यहां पर, विशेषण किसे कहते हैं, तो आप सब क्या बताओगे? विशेषण की परिभाषा क्या बताओगे आप? कि संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? विशेषण कहते हैं। क्या कहते हैं? विशेषण कहते हैं। ध्यान रखिएगा आप, संज्ञा या सर्वनाम की जब विशेषता बताओगे आप तो वो क्या कहलाएगी? विशेषण। संज्ञा हो या सर्वनाम हो, संज्ञा हो या सर्वनाम हो, जब इन दोनों शब्दों की विशेषता बताई जाती है तो वो शब्द क्या कहलाते हैं? विशेषण कहलाते हैं। लेकिन लेकिन जब किसी क्रिया की विशेषता बतलाई जाती है, जब किसी किसकी विशेषता बतलाई जाती है? क्रिया की, तो वो क्रिया विशेषण कहलाते हैं। अब देखो कैसे, मैंने क्या लिखा, मैंने लिखा काली गाय, काली गाय, गाय बहुत दूध देती है, बहुत दूध देती है। इसको हटाओ आप, ऐसे लिखिए, काली गाय बहुत बहुत खाती है, बहुत खाती है। देखिए आप, मैंने क्या लिखा, काली गाय बहुत खाती है। बहुत सिंपल सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है, ध्यान से सुनिएगा। अब मैंने आपसे कहा कि यहां पर यह काली शब्द क्या है, तो आप सबको पता है कि सर ये काली शब्द गाय की विशेषता है, और गाय क्या है? गाय सर एक संज्ञा है, तो संज्ञा की विशेषता बताने वाला शब्द क्या कहलाता है? सबको पता है सर, विशेषण कहलाता है। क्या कहलाता है? विशेषण कहलाता है। तो यहां पर तो आप लोगों को कोई दिक्कत ही नहीं आई क्योंकि ये टॉपिक तो आपने पढ़ा हुआ है। अब यहां पर देखिए ये बहुत शब्द किसके लिए आया है? बहुत शब्द आया है खाने के लिए। किसके लिए आया है? खाने के लिए। और खाना क्या है? एक क्रिया है। खाना क्या है? एक क्रिया है। तो क्रिया कर रही है कौन? काली गाय। तो काली गाय जो क्रिया कर रही है उस क्रिया की विशेषता क्या है? कि वो बहुत खाती है। वो बहुत क्या करती है? खाती है। तो पर क्रिया की विशेषता बताई गई है कि बहुत खाती है। गाय की विशेषता क्या है? वो काली है। और क्रिया की विशेषता क्या है कि वो बहुत खाती है। तो यहां पर जो बहुत होगा वो क्रिया की विशेषता होने के कारण से क्या कहलाएगा? क्रिया विशेषण कहलाएगा।
क्या कहलाएगा? क्रिया विशेषण कहलाएगा। बात समझ में आई आपको? क्रिया विशेषण किसे कहते हैं? क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। यह आपको ध्यान में रखना है। आगे देखिए, आगे हम लोग क्या देख रहे हैं? मैंने लिखा आपके सामने, राम धीरे धीरे चलता है, राम धीरे धीरे चलता है, चलता है। सीता जल्दी जल्दी, सीता जल्दी जल्दी खाती है, खाती है। हाथी, हाथी बहुत बहुत खाता है, खाता है। रमेश, रमेश सुबह सुबह, सुबह सुबह दौड़ता है, दौड़ता है। अब आप मुझे ये बताइए कि ये जो मैंने आपके सामने ये एक, दो, तीन, चार, जो चार उदाहरण लिखे हैं, इन चारों उदाहरणों में क्रिया कौन सी है और क्रिया की विशेषता बताने वाला क्रिया विशेषण शब्द कौन सा है? अब आप लोगों के सामने मेरा यह सवाल आ गया, क्रिया शब्द कौन सा है और क्रिया की विशेषता बताने वाला विशेषण शब्द कौन सा है? तो आप सबको पता है, यहां पर चलना, यहां पर खाना, यहां पर खाता है खाना, यहां पर दौड़ता है दौड़ना, ये चारों शब्द क्या है? क्रिया शब्द है। अब इन क्रियाओं की विशेषता क्या है कि वो चलता है, कैसे चलता है? धीरे धीरे चलता है। तो धीरे धीरे शब्द क्या है? क्रिया विशेषण। जल्दी जल्दी खाती है, जल्दी जल्दी क्या है? क्रिया विशेषण। बहुत खाता है, बहुत क्या है? क्रिया विशेषण। सुबह सुबह दौड़ता है, सुबह सुबह क्या है? दौड़ने की विशेषता, इसलिए क्रिया विशेषण। इस तरीके के सवाल आएंगे और आपसे पूछा जाएगा इनमें से कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है, या फिर आप लोगों से पूछा जा सकता है कि क्रिया विशेषण शब्द छांटिए, या फिर आप लोगों से पूछा जा सकता है कोई उदाहरण दे करके कि कोई क्रिया विशेषण शब्द लिखिए। तो इस तरीके से आप लोगों को क्रिया विशेषण की परिभाषा और उदाहरण समझ में आ गए। अब इसका महत्वपूर्ण टॉपिक क्या है कि क्रिया विशेषण कितने प्रकार के होते हैं। सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है ये एग्जाम में, ध्यान रखना आप। क्रिया विशेषण कितने प्रकार के होते हैं, ये आप लोगों से सवाल पूछा जाएगा एग्जाम में। अब आप लोगों को सबको पता है, अगर आप लोगों से क्रिया के प्रकार पूछे जाए तो आप लोग सब जानते हो क्रिया दो प्रकार की भी होती है और पांच प्रकार की भी होती है। विशेषण पूछा जाए तो विशेषण के प्रकार भी आपको याद है, लेकिन अगर इन दोनों से मिला जुला एक ही सवाल पूछा जाए कि क्रिया विशेषण कितने प्रकार की होती है, तो आप क्या जवाब दोगे? तो आप लोगों का जवाब वही होगा जो आप लोगों को अब बताया जाएगा। ध्यान रखिएगा, क्रिया विशेषण प्रमुख रूप से चार प्रकार के होते हैं। क्रिया विशेषण प्रमुख रूप से कितने प्रकार के होते हैं साथियों? चार प्रकार के। कौन कौन से होते हैं? देखिए, सबसे पहले होता है, हम लोग लिखेंगे स्थानवाचक।
कौन सा होता है? स्थानवाचक। जब किसी क्रिया की स्थान से संबंधित विशेषता बताई जाती है तो उसे क्या कहते हैं? स्थानवाचक क्रिया विशेषण। स्थानवाचक क्रिया विशेषण। दूसरा होता है कालवाचक। दूसरा कौन सा होता है? कालवाचक वाचक, कालवाचक क्रिया विशेषण, क्रिया विशेषण। इसके बाद नंबर तीन पर आता है आपका परिमाणवाचक, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। यह आता है नंबर चार पे, सॉरी नंबर तीन पे। और नंबर चार पर और अंतिम प्रकार आता है आपका रीतिवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक वाचक क्रिया विशेषण यह आता है। तो आप लोगों को ये चारों ही प्रकार याद रखने हैं सबसे पहले। अब इनमें देखो क्या आपको मोस्ट बात याद रखनी है। इसमें तो आपको याद रखना है स्थान, इसमें आपको याद रखना है काल, इसमें आपको याद रखना है परिमाण, और इसमें आपको याद रखना है रीति। ये चारों शब्द याद होने चाहिए। कौन कौन से? स्थान, स्थान, काल, परिमाण और नंबर चार पर रीति। ये आपको चारों शब्द याद रखने हैं। यही क्या है क्रिया विशेषण के मुख्य प्रकार। इनके अलावा क्रिया विशेषण के कोई प्रकार आपको याद में नहीं रखने हैं। ये चारों ही प्रकार आप लोगों को एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम लेते हैं, जैसा कि हमारा लिखा है यहां पर क्या, स्थान क्रिया विशेषण। क्या लिखा हुआ है? स्थान वाचक क्रिया विशेषण। पहला शब्द हमारा क्या लिखा हुआ है? स्थानवाचक क्रिया विशेषण। यह शब्द आपको याद रखना है, स्थानवाचक क्रिया विशेषण। स्थान का मतलब आप सब जानते हो कि जब कभी कोई स्थान का बोध कराए वह वह क्रिया विशेषण विशेषण शब्द शब्द जो किसी किसी स्थान स्थान का बोध कराए बोध कराए उसे उसे स्थानवाचक उसे स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। ये आपको मोस्टली ध्यान में रखना है। क्या परिभाषा लिखाई है मैंने आपको स्थानवाचक क्रिया विशेषण की, कि वह क्रिया विशेषण शब्द जो किसी स्थान का बोध कराए उसे स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। मैंने क्या कहा?
मोहन मोहन इधर इधर उधर उधर घूम रहा है, घूम रहा है। अब देखो आप, आप सबको पता है कि यहां पर कर्ता कौन है? मोहन। अब मोहन के लिए क्या लिखा हुआ है यहां पर कि वह इधर उधर क्या कर रहा है? घूम रहा है। अब घूमना क्या है? क्रिया। घूमना क्या है? क्रिया। अब घूम किधर रहा है वो? इधर उधर। अब इधर और उधर ये किसका बोध करा रहे हैं? ये सबको पता है, ये स्थान का बोध करा रहे हैं सब। किसका बोध करा रहे हैं? स्थान का। इधर उधर वो क्या कर रहा है? घूम रहा है। ठीक है, तो इधर उधर जो शब्द है वो क्रिया की विशेषता के लिए प्रयुक्त हुआ है, और इधर उधर जो शब्द है वो किसका बोध करा रहा है? स्थान का बोध करा रहा है। ये हमारा सबसे मोस्ट शब्द है स्थान। तो इस तरीके से जब आप लोगों को कोई क्रिया की विशेषता बताने वाला शब्द स्थान का बोध कराएगा तो वो कौन सा विशेषण होगा? वो हमारा स्थानवाचक क्रिया विशेषण होगा। आइए एक उदाहरण और देखते हैं। मोहन, मोहन यहां, यहां आया है, यहां आया है। अब यहां आपको पता है किसका बोध करा रहा है? ये स्थान का बोध करा रहा है। किसका बोध करा रहा है? स्थान का। यहां, वहां, इधर उधर जितने भी ये शब्द है ये सारे के सारे शब्द स्थान का बोध कराते हैं। तो जो क्रिया की विशेषता बताने वाला शब्द स्थान का बोध करा रहा है वो कौन सा क्रिया विशेषण कहलाएगा? स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहलाएगा। आइए अब दूसरे प्रकार पे चलते हैं। दूसरा प्रकार है हमारा कालवाचक। कालवाचक वाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण। अब इसमें देखो आप कितना मोस्ट सवाल आपके सामने आने वाला है कि कालवाचक जो क्रिया विशेषण होता है पहले तो किसे कहते हैं। तो आपको क्या बतानी है परिभाषा में? क्रिया की विशेषता, विशेषता बताने वाला वह शब्द, वह शब्द जो, जो काल या समय का, समय का बोध कराता है, बोध कराता है, उसे, उसे कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं।
विशेषण कहते हैं। अब यहां पर आप लोगों ने क्या मोस्टली चीज देखी है, यहां पर आप लोगों को क्या मोस्ट शब्द दिखाई दिया है कि सर जिस तरीके से आपने अभी थोड़ी देर पहले एक स्थान शब्द लिखा था, केवल उसकी जगह आपने यहां पर क्या किया है, काल और समय लिख दिया है। तो ये जो शब्द है काल और समय, यही तो आपका क्रिया विशेषण शब्द है। इसी शब्द से पता चलेगा कि यह क्रिया विशेषण है, ये कौन सी क्रिया विशेषण है, कालवाचक क्रिया विशेषण है। कौन सी है क्रिया विशेषण, कालवाचक। मैंने कहा रमेश, रमेश सुबह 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 पढ़ता है, पढ़ता है। अब देखो आप यहां पर आप सब देख रहे हैं कि रमेश क्या काम कर रहा है, पढ़ने का। अब पढ़ने की जो क्रिया है, ये पढ़ने की क्रिया कब कर रहा है, सुबह सुबह। अब जो सुबह सुबह शब्द है ये स्थान को बता रहा है या समय को बता रहा है, समय को। तो यहां पर समय का बोध होने के कारण से ये किसमें चला जाएगा, कालवाचक क्रिया विशेषण में चला जाएगा। मैंने कहा राम, राम रात्रि को, रात्रि को पढ़ता है, पढ़ता है। अब पढ़ता है, कब पढ़ता है, रात्रि को, मतलब रात में। अब रात्रि क्या है, समय। तो समय होने के कारण से किसमें चला जाएगा, कालवाचक क्रिया विशेषण में चला जाएगा। तो आप लोगों को यही ध्यान में रखना है कि अगर रात्रि आ जाए, सुबह आ जाए, शाम आ जाए, दिन आ जाए, कोई भी समय आ जाए, तो जो भी समय का बोध कराने वाले क्रिया विशेषण शब्द होते हैं वो सारे के सारे शब्द कौन से होते हैं, कालवाचक क्रिया विशेषण होते हैं। नंबर तीन, नंबर तीन कौन सा है, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। परिमाण वाचक, वाचक क्रिया विशेषण, क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण शब्द यह आ गया अब आपका। अब देखो आप इसमें क्या बताओगे आप, परिमाण का मतलब होता है वही मात्रा, वही नतीजा। तो आप लोगों को पता है कि जहां, जहां क्रिया विशेषण, क्रिया विशेषण, जहां क्रिया विशेषण शब्द से, शब्द से किसी, किसी वस्तु का, वस्तु का परिमाण या मात्रा का बोध होता है या बोध होता हो, बोध होता है या बोध होता हो, बोध होता हो, उसे, उसे क्या कहते हैं, उसे परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। उसे परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं।
विशेषण कहते हैं। अब देखो आप, अब आपको यहां पर क्या दिखाई दे रहा है, यहां पर भी एक शब्द दिखाई दे रहा है कि जहां क्रिया विशेषण शब्द से किसी वस्तु के परिमाण या मात्रा का बोध होता है। किसका? परिमाण या मात्रा का। अब आप लोगों को पता होना चाहिए कि जहां पर स्थान का बोध होगा वहां स्थानवाचक, जहां समय या काल का बोध होगा कालवाचक, और जहां परिमाण का बोध होगा वहां पर परिमाणवाचक। कैसे मैंने लिखा, जैसे आपके सामने एक उदाहरण लिखा था, हाथी बहुत बहुत खाता है, खाता है। तो आप लोग यहां पर देख सकते हैं कि जो ये शब्द है बहुत, ये बहुत किसको बता रहा है? परिमाण को, नतीजे को, कि हाथी बहुत खाता है, हाथी बहुत खाता है। तो जहां परिमाण को बताया जाता है वहां पर कौन सा होता है? परिमाणवाचक। समझ में आ गया? वह अधिक खाता है, वह कम खाता है, वह ज्यादा खाता है। तो जहां पर भी आपके सामने परिमाण को, नतीजे को, मात्रा को दर्शाया जाए क्रिया की विशेषता में, वो सभी किसके अंतर्गत आते हैं? परिमाण के अंदर। अब आप पचासों उदाहरण देख लेना, आपको सब यूं ही समझ में आ जाएंगे। आप लोग यूं टिक कर दोगे कि किसमें कौन सा है। अब देखिए आगे, आपका अंतिम प्रकार है रीतिवाचक। रीतिवाचक, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। देखो अब इसके अंदर क्या है साथियों कि रीतिवाचक के अंतर्गत हमको सबसे पहले यह देखना होता है महत्वपूर्ण जानकारी क्या, कि रीति का मतलब क्या होता है। रीति का मतलब, अब रीति जो होती है आप सबको पता है, ये परंपरा जैसे शब्द का बोध कराता है, परंपरा जैसे शब्द का। अपन कहते हैं ना कि ये हमारी रीति है, ये हमारे समाज की रीति है। अब रीति का मतलब परंपरा, तो जो शब्द किसी, जो शब्द, जो क्रिया विशेषण शब्द, जो क्रिया विशेषण शब्द, शब्द, शब्द किसी, किसी रीति या परंपरा, या परंपरा का बोध कराए या बोध कराते हो, बोध कराए या बोध कराते हो, वो क्या कहलाते हैं? रीतिवाचक क्रिया विशेषण। अब देखो आप, मैंने आपके सामने चार शब्द लिखे। पहले मैं आपके सामने एक शब्द लिख रहा हूं, मैंने लिखा मोहन धीरे धीरे चलता है, मोहन धीरे धीरे चलता है, चलता है। बारिश तेज तेज होती है, तेज तेज हो रही है, अब देखो आप, मोहन धीरे धीरे चलता है, बारिश तेज तेज हो रही है। अब देखो आप यहां पर क्या दिखाई दे रहा है, मोहन धीरे धीरे चलता है। अब क्या धीरे धीरे में कोई स्थान का पता चल रहा है? नहीं। क्या कोई समय का पता चल रहा है? नहीं। क्या कोई परिमाण का पता चल रहा है? नहीं। यहां पर एक रीति आ रही है परंपरागत तरीके से, हम लोग बोलते हैं धीरे धीरे चलना, धीरे धीरे चलो। तो जहां पर इस तरीके की रीति को प्रदर्शित करने वाले शब्द आपको दिखाई देते हैं, वहां पर कौन सा विशेषण होगा? रीतिवाचक क्रिया विशेषण होगा। अब यहां पर देखो तेज तेज, कि आप लोग देख सकते हैं कि यहां पर किसी व्यक्ति की चाल को बता रहा है, यहां पर गति को बता रहा है, लेकिन चाल और गति होने के साथ साथ यहां पर आपको दिखाई दे रहा है कि ये सारे शब्द कैसे ट्रेडिशनल शब्द है, परंपरागत वाले शब्द है। तो जहां आपको काल नहीं दिखाई दे, जहां आपको स्थान नहीं दिखाई दे, जहां आपको परिमाण नहीं दिखाई दे, वहां पर कौन सा शब्द माना जाएगा? वहां पर एक ही शब्द माना जाएगा, कौन सा? रीति। इस प्रकार से ये चारों शब्द कौन से हो गए हमारे क्रिया विशेषण के अंतर्गत आने वाले शब्द। कौन कौन से? कालवाचक हो गया, स्थानवाचक हो गया, परिमाणवाचक हो गया, रीतिवाचक हो गया। इन चारों प्रकारों को अच्छे से याद रखो, ये आपके एग्जाम में आने वाले हैं। अब आप लोग पता है हम लोग एक शब्द को और लिख चुके हैं यहां पर बोर्ड पर, विस्मयादि बोधक। विस्मयादि बोधक। तो ध्यान रखना, वे शब्द जो किसी आश्चर्य को प्रकट करने के लिए, किसको? आश्चर्य को प्रकट करने के लिए प्रयुक्त होते हैं, आश्चर्य के लिए लिए प्रयुक्त होने वाले शब्द, प्रयुक्त होने वाले शब्द, होने वाले शब्द, शब्द क्या कहलाते हैं? विस्मयादि बोधक शब्द कहलाते हैं। विस्मयादि बोधक शब्द कहलाते हैं, शब्द कहलाते हैं, कहलाते हैं। ये आपको याद रखना है। कैसे? जैसे मैंने आपके सामने लिखा, क्या? अरे यह क्या हो गया, यह क्या हो गया। अब देखो आप, आपके सामने एक शब्द लिखा हुआ है यहां पर, अरे। क्या लिखा हुआ है? अरे। अब ये जो शब्द है ये किसको प्रदर्शित कर रहा है? विस्मय को। और विस्मय का अर्थ क्या होता है? आश्चर्य। विस्मय का अर्थ क्या होता है? आश्चर्य। तो ऐसे ही शब्द जो होते हैं, ये शब्द कैसे होते हैं? अविकारी शब्द होते हैं। विस्मयादि बोधक जितने भी शब्द होते हैं वो सारे के सारे शब्द कैसे होते हैं? अविकारी शब्द होते हैं। तो अविकारी शब्दों का जो अंतिम रूप था वो यही था कि जिन शब्दों में आप लोगों को पता है कि किसी आश्चर्य का बोध होता हुआ नजर आता है, उन्हें क्या कहते हैं? विस्मयादि बोधक शब्द कहते हैं। मैंने कहा ओह, ओह, वह पास हो गया, वह पास हो गया। अब देखो यहां पर आपको पता चल रहा है कि एक आश्चर्य किया जा रहा है किसी के पास होने पर कि वह पास हो गया। तो यहां पर भी यह शब्द किसका बोध करा रहा है? विस्मय का। और विस्मय का अर्थ क्या होता है? आश्चर्य। तो ऐसे शब्द जो किसी विस्मय का या आश्चर्य का बोध कराते हैं, सारे शब्द विस्मयादिबोधक शब्द कहलाते हैं। और विस्मयादिबोधक शब्द कोई हर्ष को प्रकट करता है, हर्ष का मतलब खुशी को, कोई दुख को प्रकट करता है, और कोई किसी रीतिवाचक आश्चर्य को भी प्रकट कर रहा है। ये सारे ही शब्द किसी न किसी प्रकार के आश्चर्य को प्रकट करते हुए नजर आते हैं। तो इस प्रकार से आप लोगों का शब्द विचार में जो यह विकारी शब्दों का प्रकरण था यह हमारा समाप्त है आज। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्लास के अंतर्गत एक नए टॉपिक के साथ हमारे इस हिंदी प्रकरण की शुरुआत करेंगे।